Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से लेकर आ गई हूँ आप लोग के सामने एक और microwave का वीडियो। तो आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ microwave के कुछ हैक शेयर करूँगी, जिसमें सबसे पहले मैं आप लोगों को microwave में आटा भूनना दिखा दूँगी, क्योंकि बहुत से लोग जब microwave में आटा भूनते हैं तो उनका जो आटा होता है जल जाता है, काला हो जाता है। तो मैं ऐसे कुछ टिप्स टिप्स शेयर कर दूँगी जिससे कि जो आपके आटा है वो कभी भी काला नहीं होगा microwave में भूनने पर। उसके बाद मैं उसी से आप लोग के साथ एक रेसिपी भी शेयर करूँगी उसी भुंजे हुए आटे से। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैंने कांच का बोल लिया है और यहाँ पर मैंने एक चम्मच करीब घी डाला है। बस थोड़ा ही घी डालना है आपको, जिससे कि जो भी तली है उसमें घी लग जाएगा। इससे जो हमारा आटा है वो चिपकेगा नहीं। ये देखिए, अब मैं डाल रही हूँ इसमें आटा। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी आटा लिया हुआ है। अब हम इसको आटे को थोड़ा सा मिक्स करेंगे इस तरह से। उसके बाद अब इसे हम रखेंगे microwave में। तो चलिए चलते हैं microwave की तरफ। तो ये देखिए, रख दिया microwave में। और अब यहाँ पर microwave का माइक्रो मोड सेट करूँगी और पावर सेट करूँगी हाई पावर। मेरे microwave का सबसे जो हाई पावर है वो 900 वॉट है, तो मैंने उसको सेट किया है और टाइम सेट किया है पाँच मिनट। पाँच मिनट के अंदर आपको इसके आटे को चलाना भी नहीं है, कुछ भी नहीं करना है। आफ्टर फाइव मिनट्स के बाद ही हम अपने आटे को चेक करेंगे। तो जैसे ही पाँच मिनट का टाइम हो जाएगा हम इसे चेक करेंगे। आप microwave की स्क्रीन की तरफ देख सकते हैं, वहाँ पर टाइम शो हो रहा है, बस थोड़ा सा टाइम बचा है। जैसे ही टाइम ख़त्म होता है हम microwave को खोलेंगे। ये देखिए पाँच मिनट हो चुका है। अब इसको हम थोड़ा सा चला देंगे, क्योंकि जो microwave की हीट होती है वो बीच में ज़्यादा लगती है, साइड में नहीं, इसलिए हमें पाँच मिनट के बाद इसे चलाना है। उसके बाद हम इसे microwave का जो वॉट है उसे कम कर देंगे। पहले मैंने 900 वॉट सेट किया था, अब मैं 720 वॉट सेट कर रही हूँ और टाइम सेट कर रही हूँ तीन मिनट का। इससे क्या होता है, जो हमारा आटा है अब वो धीमे धीमे भूंजेगा। पहले हमने हाई पावर पे भूंज लिया, उसके बाद हमने अब अपना जो microwave का पावर है उसको कम कर दिया। इससे जो आटा है कभी भी आपका जलेगा नहीं। इस तरह से जब भी आप भूंजेंगे आटा, आप बिल्कुल भी चिंता मत करिएगा, आपका आटा कभी भी जलेगा नहीं, बहुत अच्छी तरह से भूंज के तैयार होगा। तो ये देखिए हमारा आटा बिल्कुल भुंज के तैयार हो चुका है और आप देख सकते हैं आटे में कहीं भी कालापन नहीं दिख रहा है, कहीं से भी ये जला नहीं है। बहुत अच्छी तरह से आटा हमारा भुंज के तैयार हो चुका है। तो अब इस आटे का आप चाहे लड्डू बनाइए, पंजीरी बनाइए, हलवा बनाइए, जब भी आप इसकी कोई भी रेसिपी बनाएंगे बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी, क्योंकि जो आटा है ना बहुत अच्छी तरह से भुंज गया है। तो इसी आटे को यूज़ करके मैं आप लोगों के साथ इसकी एक रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसका आज हम बनाएंगे हलवा, और हलवे में मैं आप लोग को पूरा पूरा जो मेज़रमेंट है वो बताऊंगी, जिससे कि जो आपका हलवा बनेगा एकदम परफेक्ट बनेगा। तो उसी आटे में मैंने आधा चम्मच सौंठ का पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा डाल दिया है नमक। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा घी ऐड करूंगी, तीन से चार चम्मच। बहुत कम घी में ही हमारा जो microwave में हलवा है बनके तैयार हो जाता है। कढ़ाई में जब भी हम हलवा बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा घी लगता है, पर microwave का ये बहुत फ़ायदा होता है कि बहुत कम घी में भी जो हलवा है वो बहुत अच्छी तरह से बन के तैयार हो जाता है। तो घी को डालने के बाद हमें इस तरह से मिक्स कर देना है घी को, जिससे कि वो आटे में अच्छी तरह से लग जाएगा इस तरह से।
उसके बाद मैं इसमें शक्कर डालूँगी। देखिए, जिसके पहले मैंने आपको बताया था, मैंने यहाँ पर एक कटोरी आटा लिया है, तो उसी से कटोरी से मैं यहाँ पर पौन कटोरी करीब ले रही हूँ शक्कर। यदि आप मीठा कम पसंद करते हैं तो थोड़ा सा शक्कर कम कर दीजिएगा, पर मैं यहाँ पूरा मेज़रमेंट बता रही हूँ। उसके बाद उसी कटोरी से मैं यहाँ पर डेढ़ कटोरी पानी लूँगी। पहले मैं एक कटोरी पानी ले रही हूँ और उसी पानी को थोड़ा सा इस तरह से हमें मिक्स करते जाना है आटे में। पहले हमें पानी को अच्छी तरह से मिक्स करना है, उसके बाद ही इसे microwave में रखना है। तो एक कटोरी पानी मैं डाल चुकी हूँ और अब आधा कटोरी पानी मैं और ऐड कर रही हूँ और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। कहीं भी मतलब इस तरह से आप ऐसे मिक्स करेंगे ना तो गुठलियाँ नहीं बनेंगी। तो ये देखिए, अच्छी तरह से हमें पानी को और आटे में अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देना है। ये देखिए, ये हो चुका है अच्छी तरह से। अब देखिए पानी कितना जल्दी से सूख चुका है और बस अब हमें इसे रख देना है microwave में। तो चलिए ये देखिए रख दिया microwave में। अब यहाँ पर मैं microwave का माइक्रो मोड सेट करूँगी 900 वॉट और टाइम सेट कर देते हैं चार मिनट का। चार मिनट में जो हमारा हलवा है बिल्कुल बन के तैयार हो जाएगा, आटा फूल जाएगा। और मैंने कोई भी एक्स्ट्रा अभी तक घी नहीं डाला है, बस तीन चम्मच ही घी डाला है। और आप देखना जो हलवा है बहुत ही अच्छी तरह से खिला खिला बन के तैयार होता है, चिपकता नहीं है। क्योंकि जब भी हम इसे अगर हम कढ़ाई में पकाते हैं तो जो आटे का हलवा होता है उसमें बहुत ज़्यादा घी लगता है, तभी वो अच्छी तरह से खिला खिला बनता है। पर जो microwave में है वो बहुत कम घी में भी जो हलवा है बहुत खिला खिला बन के तैयार होता है। तो ये देखिए हमारा हलवा बिल्कुल तैयार हो चुका है और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा फूल चुका है ये। हमने सिर्फ एक कटोरी ही आटा लिया है और उसी कटोरी के एक कटोरी आटे से हमारा इतना सारा हलवा बनके तैयार हो चुका है। तो बस अब इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और आप देखिए कितनी तरह से फूला फूला है और खिला खिला हलवा तैयार हुआ है, कहीं से चिपका नहीं है। नहीं तो जो आटे का हलवा होता है वो चिपका चिपका अच्छा नहीं लगता है और उसको अगर हमको इस तरह से खिला खिला बनाना रहता है तो बहुत घी लगता है। पर अब बस मैंने इसे सिर्फ तीन चम्मच घी डाला है और उसने में ही हमारा जो आटे का हलवा है बहुत अच्छी तरह से बन के तैयार हो गया है, बहुत अच्छी तरह से खिला हुआ है, कहीं से भी चिपका नहीं है। और बस अब हम इसमें थोड़ी सी डाल देंगे इलायची पाउडर, इससे इससे जो खुशबू होती है बहुत अच्छी आती है। उसके बाद मैं थोड़े से यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। मैं यहाँ पे काजू, बादाम और किशमिश डाल रही हूँ। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद हो आप उसमें डाल सकते हैं। ये देखिए ये हो चुका है। आप चाहें अगर आपको थोड़ा घी पसंद है तो आप ऊपर से थोड़ा सा घी डाल दीजिएगा। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा दो चम्मच करीब घी ऊपर से डाल रही हूँ। इससे इसका जो चमक होती है और भी जल्द अच्छी आ जाती है। तो बस हमारा जो आटे का हलवा है बिल्कुल बन के तैयार है। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के संग शेयर करिएगा। चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपने फीडबैक्स मेरे साथ शेयर ज़रूर करिएगा। तो मिलती हूँ अब आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक कि अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much watching my video. Thank you, bye bye.